डियर स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं अंतिम सेट हिंदी इलेक्टिव का। तो चलिए इसमें देखिए, ये वाला आपका एक पैसेज है। इस पैसेज को पढ़ने के बाद में आपको प्रश्नों के उत्तर देने हैं, तो एक बार ज़रूर पैसेज को देख लेना आप। ये पैसेज आपके सामने है, ये पूरा पैसेज आपको पढ़ना है। तो इस पैसेज को पढ़ने के बाद ही जो मैं आंसर्स बताऊंगा तो आपको कैसे पता चलेगा, जब तक आप पैसेज को नहीं पढ़ेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा कि पैसेज का हिसाब से आंसर्स दिए गए हैं नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है पैसेज है, इसके नीचे भी थोड़ा सा पैसेज बचा हुआ है, इसको भी देख लेना। पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। इसमें पूछा गया किस व्यवस्था में नागरिकों का अधिकार है कि उनकी आवाज़ शासन द्वारा सुनी जाए। तो यहाँ पे किस व्यवस्था में अधिकार है, तो यहाँ पे कौन सी व्यवस्था होती है, तो सभी को पता है ये प्रजातंत्र व्यवस्था होती है, डेमोक्रेटिक सोसाइटी में ऐसा होता है। इसके बाद है दूसरा क्वेश्चन, संघीय शासन का स्वाभाविक परिणाम क्या है। तो संघीय शासक का परिणाम, स्वाभाविक परिणाम क्षेत्रीय दलों का उदय जो है ये होता है। ये आप पैसेज पढ़ लिया होगा तो आपको सब आंसर्स पता चल रहे होंगे। संघीय शासन में नीतियाँ व कार्यक्रम किसके हितों के परीक्षे में तैयार होते हैं, तो किसके हितों में होते हैं, तो आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय हितों के लिए। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान राजनीतिक व्यवस्था को विभिन्न रूपों में प्रवाहित करने के कारण किसका महत्व निरंतर बढ़ता जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा हमारा क्षेत्रीय दल का जो है महत्व बढ़ता जा रहा है। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस अवतरण का उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकता है, यानी कि जो है गद्यांश दिया गया है इसका शीर्षक बताना है, तो भारत में क्षेत्रीय दलों की भूमिका जो है इसका शीर्षक उपयुक्त माना जाएगा। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को, जो गद्यांश नहीं पद्यांश ही समझ लीजिए, इस पद्यांश को जो है आपको छोटी सी कविता टाइप में दे रखी है, इसको पढ़ने के बाद में छः से लेकर दस प्रश्नों के उत्तर देने हैं। छठा क्वेश्चन है, पद्यांश का मुख्य भाव क्या है, पहले आप एक बार पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आपको मुख्य भाव के बारे में पता चलेगा। तो इसमें पद्यांश का जो मुख्य भाव है इसमें आपको जन्मभूमि की विशिष्टता बताई गई है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद है, हे जननी कहकर कवि ने किसको संबंधित संबोधित किया है, तो आंसर हो जाएगा आपका मातृभूमि को। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे कवि ने मातृभूमि को क्या उपाधि दी है, तो कवि ने मातृभूमि को जो है यहाँ पर सारी की सारी उपाधियाँ दी हैं, अन्नपूर्णा और शक्तिदात्री और जननी। तो यहाँ पे ये सभी जो है आंसर सही हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, कवि ने मातृभूमि को क्या कहकर उसे अपने जीवन में महत्वपूर्ण कहा है, तो कवि इसको कहता है रत्नों की ढेरी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन जो है ये करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आइए नेक्स्ट दसवें क्वेश्चन पे। दसवां जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कवि ने जन्मभूमि को क्या बताया है, तो जन्मभूमि को उन्होंने कर्म, धर्म कर्म और जप तप वत्र और व्रत और योग भोग सब कुछ बताया है, तो ये सभी चौथा ऑप्शन इसमें भी करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से इन तीनों प्रश्नों के डी आंसर होंगे, आठ नौ दस। अब आते हैं हम ग्यारहवें क्वेश्चन पे, तो कि आपका पैसेज से रिलेटेड नहीं है, आपका अभिव्यक्ति माध्यम से है। तो फीचर लेखन में कितने आयाम होते हैं, तो क्या आंसर हो जाएगा आपका फीचर लेखन में जो आयाम होते हैं वो होते हैं तीन। तो यहाँ पे जो है डी बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्न में कौन सा समाचार पत्र की पृष्ठ सज्जा से संबंधित है, तो कौन सा संबंधित है, तो यहाँ पे आ जाएगा इसमें डिज़ाइन, मेकअप और लेआउट सारे के सारे संबंधित है, तो यहाँ पे चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ये सभी। संचार भाषा किन तत्वों की प्रचुरता होती है, संचार भाषा में किन तत्वों की प्रचुरता होती है, तो यहाँ पर जो हमारा आंसर हो जाएगा संकेताक्षरों और कूट पदों की। तो यहाँ पर जो है ये आपका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करें चौदह नंबर, मौलिक रूप से साक्षात्कार सामाजिक अंतरक्रिया की एक प्रक्रिया है, यह कथन किसने कहा है? तो यह कथन कहा गया है गुटे एंड हॉट के द्वारा। तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, संपादन करने वाले व्यक्ति में किसकी आवश्यकता होती है? तो आंसर हो जाएगा इसमें निपुणता की, मेधा की और अभिप्रेरणा की, इन सभी की। तो यहाँ पे जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में वर्तमान समय में जनता तक पहुँचने वाले समाचार कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो यहाँ पर जो जनता तक जो पहुँचते हैं ये कहाँ से प्राप्त होते हैं? तो ये जो है इंटरनेट के द्वारा, समाचार समितियों से और प्रेस विज्ञप्ति तो सभी जगह से होती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नाटक जो है ये क्या है? तो नाटक जो है आपका दृश्य और श्रव्य विद्या है, यानी देख भी सकते हैं सुन भी सकते हैं। अठारहवां क्वेश्चन है, विद्यालय का वार्षिक उत्सव निबंध किस श्रेणी के अंतर्गत आएगा? तो आंसर हो जाएगा ये विवरणात्मक, विवरण होगा इसमें, ठीक है। वार्षिक उत्सव में क्या हुआ, कैसे हुआ, ये सारे के सारे विवरण दिए जाएंगे। सरकारी पत्रों में संबोधन के लिए किन शब्दों का प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर जो है हम करते हैं महोदय का प्रयोग। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट बीसवें क्वेश्चन पे। तो बीसवें क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया है, <clears throat> अभिव्यक्ति की सर्वाधिक रचनात्मक रचनात्मक विद्या है, कौन सी है वो विद्या? तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विज्ञापन। अभिव्यक्ति की सबसे रचनात्मक विद्या जो है विज्ञापन कहलाती है। और निबंध का मेरुदंड माना जाता है, तो मेरुदंड कौन सा है निबंध का? तो विषय विस्तार को जो है मेरुदंड माना जाता है। इसके बाद में अच्छे विज्ञापन की पृष्ठभूमि में योगदान होता है, तो अच्छे विज्ञापन की पृष्ठभूमि में किसका सबसे ज़्यादा योगदान होता है? तो वो होता है लेखक का, जो उस विज्ञापन को तैयार कर रहा है। इसके बाद में है तेईस नंबर क्वेश्चन, जिसमें पूछा गया आपसे कॉन्टिजेंट नोटिंग को हिंदी में कहते हैं। ये मैंने आपको बताया भी था, ये होता है अनुसंगिक संगिक टिप्पण, अनुसंगिक टिप्पण। तो यहाँ पे जो है आपका ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इससे पहले वाले सेट में मैंने करवाया है, शायद सेट नंबर टू या थ्री में, तो उसको जरूर चेक कर लेना, पांचों सेट जरूर देख लेना आपके एग्जाम में अगर चालीस के चालीस आसानी से आप नंबर पाना चाहते हैं तो। निम्नलिखित काव्यांश को पढ़ना है और छब्बीस से लेकर चौबीस से लेकर छब्बीस तक के प्रश्नों को आपको उत्तर देना है। तो इस काव्यांश को एक बार जरूर पढ़ लेना जो आपके सामने है। एक बार वीडियो को पॉज करिए, आराम से शांति से पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आगे बढ़िए, ताकि जो प्रश्न हम उत्तर दें तो उसको आपको समझ में आ पाए। यहाँ चौबीस नंबर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया प्रस्तुत पंक्तियों के रचनाकार या रचयिता कौन है? तो नरेंद्र शर्मा है। ये ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद पच्चीस नंबर देखिए, काव्यांश के अनुसार क्या थम गए हैं? तो आंसर हो जाएगा निमिष थम गए हैं। तो सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद आ जाइए नेक्स्ट जो छब्बीस नंबर क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। छब्बीस में पूछा गया आस अर्थात आशा रात भर किसे भटकाती है? तो यहाँ पर जो है किसको भटकाती है? तो आंसर हो जाएगा हमारा ये भटकाती है हमारे मन को। तो यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में सत्ताईस नंबर जो है धूमिल को मरणोपरांत किस प्रकार से किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो मरणोपरांत जो है उन्हें साहित्य अकादमिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके बाद में है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या पूछा गया है? जाग तुझको दूर जाना शीर्षक गीत किस आंदोलन की प्रेरणा से रचित जागरण गीत है? तो आंसर हो जाएगा ये स्वाधीनता आंदोलन से।
जागृत या रचित गीत है। पद्माकर के पहले कवित में किस ऋतु का उल्लेख हुआ है? तो पद्माकर के पहले में वसंत ऋतु का उल्लेख किया गया है। कवि देव ने अपनी किस कविता में श्रृंगार के संयोग और वियोग दोनों पक्षों का वर्णन किया है? वो कौन सी कविता है? तो वो कविता है सपना। इसके बाद में है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, गिरधर नार नवा, नवावती में नार शब्द का अर्थ आपको बताना है। तो इसमें नार शब्द का जो अर्थ है आपको बताना है। तो क्या हो जाएगा नार शब्द का अर्थ? तो नार शब्द का अर्थ हो जाएगा आपका जो है यहाँ पर याचक के रूप में सॉरी नारी या गर्दन के रूप में नार, ठीक है। तो डी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में दूसरे पद में कवि ने स्वयं को किस रूप में प्रस्तुत किया है? तो आंसर हो जाएगा आपका विरहणी स्त्री के रूप में। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, व्यवस्था को क्या बनाने के लिए समय समय पर उसमें हस्तक्षेप जरूरी है? तो कैसा बनाने के लिए? तो आंसर हो जाएगा जनतांत्रिक बनाने के लिए। तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब चौंतीस से लेकर छत्तीस तक के प्रश्न जो है, ये छोटी सी एक पद्यांश है, ये गद्यांश है। गद्यांश को पढ़ने के बाद में आपको आंसर देना है। प्रस्तुत गद्यांश के लेखक का नाम आपको बताना है। तो लेखक का नाम जो है वो हो जाएगा हरिशंकर परसाई। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, प्रस्तुत गद्यांश में ब्यालू से क्या अभिप्राय है? तो इससे अभिप्राय जो है वो है रात्रि का भोजन। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया दोपहर का भोजन कहानी में सिद्धेश्वरी का मझला लड़का मोहन किसका प्राइवेट इम्तिहान देने की तैयारी कर रहा था? तो वो कर रहा था हाई स्कूल की। उसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आवारा मसीहा जीवनी में कितने पर्व हैं? तो आवारा मसीहा जीवनी में पर्व जो हैं वो है आपके तीन। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसको देखिए, यहाँ पे नेक्स्ट अड़तीस नंबर, मकबूल फिदा हुसैन को पद्मश्री से किस वर्ष अलंकृत किया गया? तो इनको किया गया था 1966 में। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उनचालीस नंबर है, भारतेंदु हरिश्चंद्र के अनुसार जितनी देर हमारे देश का कोचवान हुक्का पिएगा या गप करेगा उतनी देर में विलायती कोचवान क्या करेगा? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा वो अखबार पढ़ेगा। और इसके बाद में है आपका अंतिम प्रश्न, खाना बदोश कहानी में भट्टा मालिक मुख्तार की गैर हाजिरी में मालिक बने सूबे सिंह ने किसे दफ्तर की सेवा टहल का नाम दे दिया? तो यहाँ पर सेवा टहल का नाम किसको दे दिया था? तो आंसर हो जाएगा आपका जो है किसनी को, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आपने 40 प्रश्नों के अंतिम सेट देखा, सारे सेट्स अवेलेबल है, आपके सामने playlist आ रही है, इसको चेक कर लेना, इसमें सब कुछ आपको मिल जाएगा। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिलेगी। अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अपने प्रश्न पत्र सॉल्यूशन के लिए आप हमारे इसी नंबर पर भेज सकते हैं जब आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बाद में। Thank you very much, have a good.